नमस्कार, घमासान हैल्स टिप्स में आप सभी का स्वागत है आपने सुना ही होगा कि दूद हमारी सेहत के लिए कितना फाइदेमंद होता है ऐसे ही सेहत के लिए फाइदेमंद होता है ठंडा दूद इससे आपका शरीर चंगा रहेगा और ठंडा दूद पीने से जहां ऐसी डिटी से तुरलत रहत मिलती है वही इसे पीने से और इसे लगाने से आपकी वचा नर्म बनी रहती है आपको बता दें कि दूध पीने से नीद अच्छी आती है और ये सर्दी जुकाम के लिए असरदार प्राक्रतिक उपाय है ये हमारे शरेग में कैल्शियम की कमी को धूर करता है ये सच है कि गर्म दूध सेहत के लिए लाबदायक है लेकिन इसका अर्थ ये कताई नहीं है कि ठंडे दूध से कोई लाब प्राप्त नहीं होता आपको ठंडे दूध के फायदों के बारे में जानकारी नहीं होगी इसने आज हम आपको ठंडे दूध के बारे में बताने जा रहे है बता दें कि ठंड़ा दूध पीने से जहां ऐसीडिटी से तुरंत रहत मिलती है वहीं इसे लगाने से आपके तुरचा नर्म वर्म मुलायम हो जाती है अगर आप ठंड़े दूध का सेवन गर्मी के मौसम में करते हैं तो इसे आपका स्वास्त कहीं समस्याँ से बच सकता है तो आईए जानते हैं इसके बारे में ऐसीडिटी के तुराण पीट में होने वाली जलन से बचने के लिए थंड़ा दूध पीना बहुत लापकारी होता है गर्मी की मौसम में एसिडिटी की समस्या का अक्सर सामना करना पड़ता है कई बार खाने में देरी या हैवी खाने से गर्मियों में सीने में जलन का एहसास होता है ऐसे में ठंडे दूद का सेवन करें ठंडे दूद में वाथ हर यानि ऐसे डिकी दूर करने वाले तत्वों होते हैं जो कि पाचन क्रिया में बहुत मदद करते हैं इसकी मदद से फूड पाइप के अंदर जवाब फैट यानि घी तेल भी साफ हो जाता है आप दूद को पाचन क्रिया बहतर बनाने के लिए इस्तमाल करना चाहते हैं तो उसमें अद्रक या काली मिर्च भी मिला लें जैसे जैसे तापमान बढ़ने लगता है व्यक्ति के भीतर से ठकान का एहसास होता है कुछ लोग थोड़ा सा काम करने पर भी ठक जाते हैं ऐसे लोगों के लिए ठंडा दूद किसी राम बान उपाय से कम नहीं है ये शरीर को आवश्यक पोशक तत्व प्रदान करने के साथ साथ उसे एनरजी भी प्रदान करता है जिसे व्यक्तिक खुद को पहले से अधिक एक्टिव महसूस करता है जिन लोगों को हमेशा ही भूग का एहसास होता है और उनका मन हमेशा कुछ न कुछ खाने का करता है उनके लिए भी ठंडा दूद बेहद लाबदायाक है इसे पीने से ना सिर्फ तुरंत पेट भरता है बलकि इसे बार-बार लगने वाली भूग को भी नियंत्रित किया जा सकता है दूद में मौजूद लेक्टिक एसिड तद्व तवचा को एक्सफ्लोइट करता है ये ब्लड सर्कुलेशन को बहतर बनाता है उत्वचा से अत्रित तेल निकालता है